हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS में। India के 78वें independence day के उपलक्ष्य में हमारी जो सीरीज है, इस सीरीज में आज हम दूसरे दशक की बात करेंगे आजादी के बाद से, यानी कि India ने 1960 से लेकर 1970 के बीच जो जो हमने अचीवमेंट्स देखे, जो जो हमने चीजें खोई और जो जो ऐसे इवेंट हुए जिन्होंने India को आगे शेप किया, चाहे फॉरेन पॉलिसी हो, चाहे डोमेस्टिक फ्रंट पे कोई बात हो, वो चीज हम यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे, देखेंगे। अब इतिहास में चलते हैं पीछे। जैसे ही 1960 शुरू होता है, हमें याद आता है कि उस समय एक कोल्ड वॉर का दौर था। कोल्ड वॉर में क्या हो रहा है? कोल्ड वॉर में दो ऐसी सुपर पावर्स उभर के आ चुकी हैं, यूएस और यूएसएसआर, रशिया। अब India ने उसी समय डिसाइड कर लिया था नेहरू जी की प्राइम मिनिस्टरशिप में कि इसका एक ही तरीका है, वो है कि किसी भी तरफ मत जाओ, दोनों तरफ दोनों लोगों से बात करो, अपने इंटरेस्ट की बात करो। खास करके ऐसे डेवलपिंग कंट्रीज, 25 डेवलपिंग कंट्रीज, इन लोगों ने सर्बिया में, बेलग्रेड सर्बिया की राजधानी है, सर्बिया यूरोप में एक नेशन है जिसको अगर आपको याद हो, सर्बिया ने वर्ल्ड वॉर 1 या 2 एक शुरू किया था। अब क्या होता है कि सर्बिया में बेलग्रेड के इस जगह पे यहां पे एक समिट होती है जिसका नाम होता है नाम समिट, नॉन अलाइंड मूवमेंट। हम ना आपके साथ हैं ना हम आपके साथ हैं, पर हम दोनों के साथ बैठ के बातें करेंगे, समझौते की बात करेंगे, शांति की बात करेंगे। यहां पे तीन मेन लीडर हैं, कौन-कौन? युगोस्लाविया के प्रेसिडेंट टीटो। अब युगोस्लाविया क्या है? युगोस्लाविया यूरोप में, सदर्न यूरोप में एक ऐसा रीजन था जिसमें काफी सारे, ऑलमोस्ट नहीं तो 20 से 25 कंट्री आते थे, जैसे मॉन्टेनिग्रो, जैसे क्रोएशिया, जैसे सर्बिया, जैसे, आ, बोस्निया। तो ये सारे कंट्रीज को उस समय युगोस्लाविया कहा जाता था और आपस में इन्हें हम बोलते थे बाल्कन कंट्रीज। तो ये बाल्कन कंट्रीज आपस में खूब लड़ाई झगड़े भी करते थे, खूब यहाँ पे वायलेंस भी हुई है सब। फिर युगोस्लाविया टूट जाता है, जब तक नहीं टूटता है तब तक युगोस्लाविया के प्रेसिडेंट होते हैं टीटो और इजिप्ट के प्रेसिडेंट नसार। तो इन तीनों लोगों ने यहां पे बात करी कि अब हम लीडरशिप संभालते हैं, हम कहते हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं ये सब की सब न्यूट्रल रहेंगी, पहली बात। दूसरी चीज, हम शांति चाहते हैं, हम संप्रभुता चाहते हैं कि एक देश जो है अपने डिसीजन खुद ले सकता है, चाहे वो जैसा भी ले। फिर तीसरी चीज, जो देश डिसीजन ले उसके अंदर, उसके डिसीजन में कोई बाहर का कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा, कोई बाहर की कोई फोर्स उसको बता नहीं सकती कि आप क्या कर रहे हो। तो ये फॉरेन पॉलिसी हमारी आज भी वैलिड है, चाहे रशिया यूक्रेन वॉर हो, चाहे इसराइल फिलिस्तीन वॉर हो, ऐसे वॉर्स में भी हम कभी भी एक तरफ नहीं होते हैं, हमें दोनों तरफ बात करनी होती, शांति की और आ, पीस की। अब आगे चले हम, गोवा का लिबरेशन होता है। गोवा उस समय तक अंग्रेज जा चुके हैं, अंग्रेज चले गए थे 47 में ही, 47 से लेके आगे तक ये 1961 में पोर्टुगीज हमारे यहां रह गए थे। पोर्टुगीज 450 साल से गोवा पे कब्जा किए हुए थे, 450 साल पहले, बहुत पहले ही आ गए थे। अब हमने गोवा को लिया एक मिलिट्री एक्शन के द्वारा, जिसमें हमारी लैंड फोर्स, सी फोर्स और एयर फोर्स तीनों की तीनों सेनाएं जाती हैं और जाके गोवा को बहुत तुरंत, बहुत तुरंत एकदम फटाक से स्विफ्ट सरेंडर करवा देते हैं और पोर्टुगीज ये फोर्सेस इस गोवा को छोड़ के चले जाते हैं। अब जब गोवा को छोड़ के चले जाते हैं तो गोवा जब हमारे एक्वायर्ड टेरिटरी बना, एकदम से हमने गोवा को स्टेट का दर्जा नहीं दिया, नहीं, पहले गोवा को हम एक्वायर्ड टेरिटरी बोलेंगे, यूटी बोलेंगे, बाद में हम उसको स्टेट बनाएंगे।
अब ये हुआ आगे, आगे चले हम, यहां पे डाउरी प्रोहिबिशन होता है। इस समय तक देश में कुछ ऐसी प्रथाएं थी जो कि भले ही तो होनी नहीं चाहिए पर एथिकल भी नहीं है, पर लेकिन चल रही थी। तो हमने एक कानून बनाया। कानून क्या था कि दहेज नहीं दिया जाएगा, dowry prohibition, dowry prohibition act आया। इस एक्ट ने कहा कि अगर गिविंग या रिसीविंग, अगर आप पैसा या कोई चीज कैश और काइंड किसी भी फॉर्म में अगर आप शादी के दौरान अगर ऐसा कुछ अदला बदली होती है जो कि शादी जुड़ी हुई है और आ, बिटिया के घर से अगर जाता है अगर किसी आ, ग्रूम के घर पे, तो वो जो है इलीगल काम है। डाउरी मांगना, डाउरी देना नहीं होना चाहिए, इलीगल है, इसके लिए कानून बनाया। It it aim to curb the social evil of dowry. बस, क्योंकि कई हमने बहुओं की हत्याएं होते देखे थे, कई हमने ऐसी लड़कियों की हमें डोमेस्टिक वायलेंस हमने सुनने को उस समय बहुत होता था कि लड़कियां अपने घर से और पैसा लेके आओ, ये लाओ वो लाओ, तो हमने उसको रोकने के लिए ये किया। इंकोस्पार, इंकोस्पार जो एक कमेटी थी, एक, एक, एक आप इसे कह लो कि ये नेशनल कमेटी थी फॉर स्पेस रिसर्च। अब ये इंकोस्पार से ही बना है क्या, हमारा इसरो, ये रहा। अब इसरो से पहले एक कमेटी हुआ करती थी जो स्पेस रिसर्च के लिए बातें करती थी। समय कौन सा है, 1962, बड़ा इंपॉर्टेंट ईयर रहा है। इस ईयर में हमने एक बहुत ज्यादा उथल-पुथल देखा भी है। तो इसरो की यहां पे स्थापना तो नहीं हुई, लेकिन इसरो की प्रेडेसेसर एक कमेटी का गठन हो चुका है और इस कमेटी ने अपना काम करना शुरू किया है, लेकिन किसके अंडर, डॉक्टर विक्रम साराभाई। डॉक्टर विक्रम साराभाई जो कि एक और इनसे पहले के साइंटिस्ट इनको लेके आए थे। हमने पिछले, ये हमने पिछले एपिसोड में उसकी बात भी करी है, आप याद कीजिए वो कौन थे। अब विक्रम साराभाई जी की अध्यक्षता में ये कमेटी की स्थापना हुई, कमेटी ने काम करना शुरू किया। बाद में इस कमेटी ने एक रूप लिया इसरो का। इसरो अब जाके हमारा बनता है 1969 में। पर इसरो की आप अगर टाइमलाइन देखोगे कितने हम कहां से कहां तक आए हैं। पहले एक समय था जब साइकिल पे हमारा रॉकेट जा रहा है, आज ये जो रॉकेट है ये अपने आप से हमारे पीएसएलवी से या सतीश धवन स्पेस सेंटर से होके निकल रहा है। तो 62, 63, 69, 75, 71, 77, 79, 79, 81, 87 और आज जाके चंद्रयान 3 तक, जब हम आदित्य एल वन मिशन की बात कर रहे हैं, गगनयान की बात कर रहे हैं, तो इसरो ने काफी लंबी एक जर्नी तय करी है। आगे चले हम इसरो के आगे, जब इसी समय इसी दौरान हम देख रहे थे जब चाइना ने यहां पे अटैक कर दिया था India के बॉर्डर्स पे और सीनो इंडियन वॉर हुई थी। इस वॉर में हमारा अक्साई चिन और पार्ट्स ऑफ अरुणाचल प्रदेश चाइना के कंट्रोल में चले गए थे। और ये तब हुआ था जब हिंदी चीनी भाई भाई की हम बात कर रहे थे और चाइना ने हमारा ट्रस्ट ब्रीच किया था, हमारा उन्होंने ट्रस्ट का फायदा उठाया, हमारे भरोसे का, और ये वॉर हुई। इस वॉर में काफी ज्यादा India को लॉस भी हुआ है। India के सेनाओं ने काफी उस समय जब हमारे पास इक्विपमेंट जैसे भी थे वैसे भी थे, लड़े बहुत ज्यादा। आपको या आपको अगर एक कहानी किसी ने अगर बताई हो, सुनी हो, तो आपको पता होना चाहिए कि आसाम राइफल्स में एक पोस्ट है, एक वहां पे एक पोस्ट ह्यूमस एक सैनिक को आज भी सैलरी जाती है। अब ये माना जाता है कि वो सैनिक आज भी जिंदा है, वो सैनिक आज भी बॉर्डर की सुरक्षा कर रहा है और उनकी सैलरी जाती है, उनकी यूनिफॉर्म है, उनके इक्विपमेंट है, उनकी राइफल है, सब कुछ आज भी वैसी की वैसी, क्योंकि उस सैनिक ने काफी कुछ कुर्बानियां दी थी। तो आप अग-, आपको अगर उन सैनिक का नाम याद हो, आपको उस वीरगति को प्राप्त हुए उस योद्धा का नाम याद हो, तो आप प्लीज याद करें और बताएं वो कौन थे। अब चाइना के इस वॉर के बाद, अभी वॉर खत्म नहीं हुए थे, वॉर आगे और भी आए थे। 63 में हमने कम से कम अपने यहाँ पे हम, हमने अपनी एनर्जी सिक्योरिटी की बात करना शुरू कर दिया था। एनर्जी सिक्योरिटी क्या होता है कि हम अपने देश की जरूरतें, जैसे बिजली की, जैसे, जैसे कोई भी चीज की, तो अब बिजली हो चाहे पानी को, चाहे रोकना हो, जैसा भी करना हो, हमने उसकी स्थापना करी और उस समय का वर्ल्ड का लार्जेस्ट डैम बनाया। कहां पे? सतलज रिवर पे, हिमाचल प्रदेश में, जिसका नाम था भाखड़ा नंगल डैम। भाखड़ा नंगल डैम को मॉडर्न, अ, को उस समय मॉडर्न इंडिया का मंदिर बोला था, टेम्पल ऑफ मॉडर्न इंडिया बोला था नेहरू जी ने, और कहा था कि ये जो डैम्स बनेंगे, ऐसे डैम्स बनेंगे, ये नए भारत के नए मंदिर कहलाएंगे, जहां, अ, जहां पे से साइंटिफिक डिस्कवरी हो सकेगी, जहां से रिसर्च हो सकेगी, जहां से देश की एनर्जी जरूरतों को पूरा किया जा सकता है। आगे चले हम, देखो कितनी अच्छी अच्छी चीजें भी हैं और थोड़ी ऐसी चीजें भी हैं जो इतिहास का पार्ट है, जैसे ये एक एंटी हिंदी मूवमेंट। तो ये एक एंटी हिंदी मूवमेंट हुआ था। अब ये क्या है, जो उस समय साउथ के स्टेट्स थे, उन, अ, खास करके मद्रास, उन स्टेट्स ने कहा था कि हमें अपने ऊपर हिंदी नहीं चाहिए, हमारी अपनी भाषा है, चाहे तमिल, चाहे तेलुगु, चाहे मलयालम, चाहे कन्नड़, चाहे कोई भी, तो हम हिंदी का इंपोजिशन नहीं चाहते हैं। अब ये जो मूवमेंट का शुरू करने वाले जो व्यक्ति थे वो थे पेरियार रामास्वामी जी। इन्होंने अपनी मैगजीन में, जिसका नाम था कुड़ी अरासु, इस मैगजीन में लिखना शुरू किया था कि हमारे यहाँ हिंदी इत-, इतनी ज्यादा हमें मत बताओ, हमारी हिंदी से ज्यादा पुरानी लैंग्वेजेस हैं, हम उसमें ठीक हैं। अब ये जो ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट इसीलिए आया था ताकि ये बताया जा सके, अ, अ, इस पूरे देश को कि इंग्लिश तो रहेगी ही रहेगी पूरे इंडिया के लिए, साथ में अलोंग साइड हिंदी और addressing concern from non Hindi speaking states. हम आपसे कह रहे हैं कि हम आपके ऊपर हिंदी नहीं लगा रहे हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज देश की जो है वो इंग्लिश रहेगी रहेगी फॉर ऑफिशियल पर्पसेस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो एंटी हिंदी एजिटेशन है, जब अगर वो एक बार शुरू हो गया तो इनको फिर क्वेल करना जरूरी है, अदरवाइज क्या होगा, लैंग्वेज की वजह से और भी ज्यादा चीजों में विभाजन आ सकता है लोगों में। आज लैंग्वेज के ऊपर है, कल कल्चर के ऊपर आ जाएगा, परसों धर्म के ऊपर आ जाएगा, उसके अगले दिन किसी और, और बात पे आ जाएगा। तो डिफरेंसेस जितना ज्यादा हो सके इनको मिटाया जाए और देश एकता के साथ रहे। अब यहीं पे बात हुई कि Tamil Nadu students anti Hindi agitation council एक पूरा बन गया, एंटी हिंदी एजिटेशन काउंसिल है, और इन्होंने बात करना शुरू किया कि हम एक अम्ब्रेला बॉडी हैं, हमारे यहां से सारा मूवमेंट कंट्रोल होगा, जितने भी प्रोटेस्ट होंगे, जितने भी हर जगह जो ज्ञापन देने होंगे तो देंगे, हर चीज हम जाके बताएंगे सरकार को, केंद्र को और, अ, जो अपने अपने स्टेट की सरकारों को। अब ये इशू क्या है, compulsory Hindi in three language model, जो हमारा मॉडल था, ये एक मॉडल है। हम कह रहे हैं कि इंग्लिश है, हिंदी है, इसके अलावा आपकी एक वर्नाक्युलर लैंग्वेज है, तो ये थ्री लैंग्वेज मॉडल हो गई। अब तीन लैंग्वेज बच्चों को आनी चाहिए, ठीक है। अब ये एक स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट है, ये कंसर्न है उन स्टेट्स का जहां पे हिंदी प्रेवलेंट नहीं है।
आगे चले हम 1964 में जब प्राइम मिनिस्टर नेहरू जी की डेथ हो जाती है, सडन मौत हुई है, हार्ट अटैक से हुई है, और एक बहुत बड़ा एक एरा का अंत हो जाता है। इसके बाद से क्या होता है, पॉलिटिकल जो कॉन्टिन्यूटी थी वो थोड़ी सी टर्बुलेंट टाइम में आ जाती है। इसके बाद पॉलिटिकल कॉन्टिन्यूटी जो स्टेबिलिटी रही, जो आप देख रहे हो 47 से 64, इतने सालों तक, इतने सालों तक जो व्यक्ति एक ही, एक ही व्यक्ति प्राइम मिनिस्टर रहा, तो क्या होता है, केंद्र की पॉलिसीज जो हैं वो अब कॉन्टिन्यूटी में चलती हैं, स्कीम आई है चलती रह रही, चलती रह रही, कोई, कोई ऐसा पीएम का चेंज नहीं हुआ। जब ये होता है, इस इवेंट के बाद से ही हम देख रहे हैं कि एक पॉलिटिकल डिसकंटिन्यूटी आ जाती है, इंस्टेबिलिटी आ जाती है। उस समय तो शास्त्री जी ने टेक ओवर किया, सक्सीड किया इनको। अब कंसर्न ये से शुरू हो जाते हैं कि हमारे यहाँ देश में स्थिरता रहेगी कि नहीं रहेगी। आगे देखते हैं क्या होता है। अब ये चौंसठ हो चुका है, इसके बाद आता है इवेंट पैंसठ का, जब हमें अपने यहाँ जरूरत है अपने खान पान की, अपने, हमारे यहाँ जो फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है। उस समय देश में जो खेती थी इतनी स्ट्रांग नहीं थी, कभी सूखा, कभी बाढ़, कभी कुछ ओले, कभी पाला, कुछ भी पड़ जाता था, फसल खराब हो जाती थी। हमने बाहर के देशों से हेल्प कर, हेल्प मांगी, खासकर कहाँ से, यूएस से। और यूएस ने, आप कईयों को पता होगा, पीएल फोर एट्टी जो दिया था, पीएल फोर एट्टी यूएस का एक एड प्रोग्राम था हमको। अब जो पीएल फोर एट्टी जो गेहूं था, ये गेहूं वो था जो वहां के पिग्स को खिलाया जाता था, पिग्स फॉडर। अब ये उन्होंने हमें सप्लाई किया था। सोचिए हम कहां से कहां आए हैं। अब इसके बाद Green Revolution शुरू होता है। शास्त्री जी ने बोला था जय जवान जय किसान, हम शुरू करते हैं अपने यहाँ पे, हमें चाहिए मॉडर्न फसलें, हमें चाहिए नए बीज, ऐसे बीज जो एच why we हो, हाई यील्ड वैरायटी हो। अब ये ऐसे अगर बीज होंगे तो ये अच्छी यील्ड देंगे, अच्छी फसल देंगे, अच्छी उपज देंगे। और इन सारी एच why we seeds को लाने के लिए या पी एल फोर एट्टी को हटा के अपने आ, अपने खुद ही आत्मनिर्भर बनने के लिए हमें क्या जरूरत पड़ी? हमें जरूरत पड़ी एम एस स्वामीनाथन जैसे लोगों की, जिनको हम कहते हैं फादर ऑफ Green Revolution. यही थे जिन्होंने modern agriculture, high yield crops और जितने भी सारी टेक्निक्स हैं मॉडर्न आज के लिए वो इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि एक साइंटिस्ट थे, एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट थे, इन्होंने बताया कि अब, अब सरकार को ये वाली फसलों पे ध्यान देना चाहिए, किसानों को बताना चाहिए कि मानसून कब आने वाला है, बीज कब लगाने चाहिए, कब आएंगे और कब आ, किस खेत में किस मिट्टी में कैसी खाद जानी चाहिए। He is the man behind. इनके साथ ही जो खड़े हैं ये हैं नॉर्मन बोरलॉग। तो नॉर्मन बोरलॉग भी आए थे कंसल्टेंट के तौर पे बाहर से और इन्होंने भी काफी हमें हेल्प करी। आगे चले हम, आगे जब हम चलते हैं, Indo-Pakistani Wars होती है, पाकिस्तान के साथ दूसरा युद्ध होता है। अभी इस, अभी इस तरफ हमारे बॉर्डर के इस तरफ वो देश अभी स्थिर नहीं है, लेकिन इशू वही कश्मीर। तो अब ये वॉर शुरू हो जाती है इंडिया पाकिस्तान की, वही जम्मू कश्मीर के ऊपर। फाइनली क्या होता है, शास्त्री जी कहते हैं अब इनको डील करते हैं, इनको टैकल करते हैं, और यूएसएसआर की हेल्प से बाद में फाइनली मीडिएशन होता है। कब? सितंबर 23 1965 में।
पाकिस्तान को हराया गया, पाकिस्तान को बोला गया कि जहां बॉर्डर खिंच चुका है चले जाओ, पीछे चले जाओ, वरना अंजाम काफी बुरा हो सकता है, क्योंकि हम अभी तक हम तीन वॉर लड़ चुके हैं, सैतालीस, बासठ, ये पैंसठ, तो हमें एक्सपीरियंस हो चुका है जीत का भी हार का भी, हमें पता है ड्रिल कैसे करनी है, हमें पता है कि अब आगे कैसे और हम टैकल करेंगे अलग अलग तरीके की टेरेन्स की, अलग तरीके की कोई भी अगर एक्सटर्नल थ्रेट आती है तो। आगे चले हम, हमने देखा कि एक शास्त्री जी की जब ये जो, ये जो हम इशू सॉल्व कर रहे थे इस दौरान, अब ताशकंद में हुआ था। ताशकंद कहाँ है? ताशकंद एक सेंट्रल एशियन कंट्री का एक कैपिटल है, जिस कंट्री का नाम आप बताएंगे कमेंट में। अब यहां पे ताशकंद में अग्रीमेंट हो रहा था, हमें क्या करना था, इंडो पाकिस्तान वॉर का हमें इसका फाइनली हमें इसका अब सेटलमेंट करना था, अग्रीमेंट करना था शांति का। और जैसे ही बारह घंटे बाद जैसे ही पीस ट्रीटी साइन होती है, बहुत ही मिस्टीरियसली ये हमने दिन देखा जब हमारे प्राइम मिनिस्टर, हमारे करंट इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर वहां पे मिस्टीरियस हालत में, संदिग्ध हालात में उनकी उनका मृत शरीर पाया जाता है। तो ये बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन थी। इंदिरा गांधी जी उसके बाद तुरंत सक्सीड करती हैं, प्राइम मिनिस्टर बनती हैं। अब इसके बाद से हमने देखा कि Indira Gandhi ji first and till date the only female prime minister बनी जिन्होंने इतना लंबा कार्यकाल भी देखा, जिन्होंने अपने कार्यकाल में काफी कुछ चेंजेस किए जो हम आगे देखेंगे। अभी आगे चले हम, जब हम आगे चले हमने देखा अच्छा ठीक है, पहली एआरसी बनती है, यानी कि ये क्या होता है, ये होता है administrative administrative reforms commission, reforms कि प्रशासन में सुधार कैसे कैसे आ सकता है, रिफॉर्म्स कैसे कैसे आ सकता है। अब ये जो उस समय आया था तो ये ये मोरारजी देसाई जी की अध्यक्षता में आया था एआरसी कमीशन, यानी प्रशासनिक सुधार आयोग। इस आयोग ने कुछ कुछ रिकमेंडेशनें दी थी, इस आयोग ने कुछ कुछ ऐसी बातें बताई थी कि ऐसे अगर करेंगे तो सरकार के प्रति लोगों का रुख जो है वो नरम रहेगा, लोग भरोसा रखेंगे सरकार पे, लोग भरोसा रखेंगे सिस्टम पे, सारी चीजों पे। तो उसके लिए बना गया पहली बार एआरसी। इस एआरसी को नहीं, पर हम अगले सेकंड एआरसी को UPSC के बच्चे पढ़ते हैं। Second ARC report is very very important. हमारे तो मेंस के सिलेबस में भी है, हम तो देखते भी हैं, ये तो हम पढ़ते ही पढ़ते हैं, ठीक है। ये हुआ। आगे चले हम, हमने देखा नक्सलाइट्स का मूवमेंट शुरू हो जाता है। वेस्ट बंगाल में एक बहुत ही ज्यादा एक इंसर्जेंसी शुरू होती है, जिसमें ये चारू मजूमदार और कनु सान्याल, ये दो लोगों के लीडरशिप के अंदर एक मूवमेंट शुरू होता है, नक्सलाइट मूवमेंट। अब नक्सलवादी जिसे हम कहते हैं, तो अब जाके तो काफी कुछ शांत हो गया है, there has been a decline in Naxal affected area. पर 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 आप ये द हिंदू का आप अखबार देखिए, ये अप्रैल सात दो हज़ार दस का है, जब दांतेवाड़ा में काफी बड़ा भयानक अटैक हुआ था। हमारे जाने कितने चौहत्तर सीआरपीएफ जवानों को इन्होंने आ, मौत के घाट मौत के घाट उतार दिया था। और इसके अलावा दांतेवाड़ा में हुआ, छत्तीसगढ़ में हुआ दो हज़ार तेरह में, तो काफी ज्यादा हमने देखा कि इंसर्जेंसी हुई है, वायलेंस हुआ है, और कई बार हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर गोरिल्ला अटैक हुआ है। तो अब ये जब गोरिल्ला अटैक हुआ, इसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने काफी कुछ आ, मोर्चा संभाला। काफी ज्यादा हमारे भी जो दोस्तों के जो फादर्स थे यहाँ पे जॉब पे थे वो भी चले गए, और पर्सनली मैं भी जानता हूँ उन लोगों को जो चले गए। तो इन लोगों ने काफी कुछ अपना बलिदान दिया, काफी कुछ किया। फाइनली जाके हम देख रहे हैं कि अब जाके बहुत ही स्पोरैडिक वायलेंस अभी भी कहीं ना कहीं होती है, पर अब शांति बहाल हो रखी है ऐसे एरियाज में जो कि इस समय बहुत ज्यादा ग्रसित थे इन इन चीजों से। फाइनली आगे चले, रविशंकर जी, पंडित रविशंकर जी ने पहला India का ग्रैमी पुरस्कार जीता। ग्रैमी क्या होता है? ग्रैमी अवार्ड होता है जो हॉलीवुड के, खासकर हॉलीवुड के आर्टिस्ट को मिलता है, हॉलीवुड हो या बाहर के भी हो। तो अब क्या होता है, ये आर्टिस्ट जो होते हैं, चाहे आर्टिस्ट हो, चाहे सिंगर हो, चाहे कोई आ, और म्यूजिशियन हो, कोई भी हो, तो इनको मिलता है। India के जो सितार वादक थे, जो सबसे ज्यादा मशहूर थे, पंडित रविशंकर जी, उनको मिलता है मल्टीपल ग्रैमी अवार्ड्स, इंक्लूडिंग क्या, एक life time achievement award in 2013। बहुत बड़े सितार वादक थे, बहुत ज्यादा इनका, और इन्होंने फिर India ने भी इनको फिर नवाजा भारत रत्न से 1999 में। इसकी शुरुआत भारत रत्न की कब हुई थी, जो हमने पिछले एपिसोड में देखा था, वहां से। आगे चले हम, national policy on education, India की पहली पॉलिसी आती है एजुकेशन के ऊपर, जहां बात होती है कि आगे आने वाले बच्चों का जो भविष्य है उसको निर्धारित करना है। दैट मींस एजुकेशन को हमें बहुत ध्यान से पढ़ना सोचना पड़ेगा, एजुकेशन बच्चों को कैसे मुहैया कराई जाएगी, क्योंकि हमें एक यूनिफॉर्म एजुकेशन स्ट्रक्चर चाहिए। सारे स्टेट्स का अपना अपना एजुकेशन का सिस्टम होगा, तरीका होगा, तो सारे बच्चे अलग अलग पेस से बढ़ेंगे आगे। हो सकता है केरला का 12 साल का बच्चे के, आ, के पास ज्यादा सिलेबस हो पढ़ने के लिए बजाय कोई राजस्थान के बच्चे के। तो अब इसको यूनिफॉर्म करना है पूरे देश के लिए, समान एजुकेशन एट समान एज लेवल, ये होना चाहिए। Compulsory education for children up to 14 years. अभी ये राइट टू एजुकेशन नहीं है, ये तब ही नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन में लिख दिया गया था 14 साल तक, यानी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्लास एट्थ, एक रफ सेंस में, बहुत ही रफ सेंस में। एक प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन सबको चाहिए ही चाहिए, ये इतनी इतनी चाहिए। इसके बाद बच्चा अपना अपना डिसाइड कर सकता है कि आगे उसको कंटिन्यू करना है पढ़ाई या नहीं करना है, but this basic education is required, is is necessary, इसमें ऑप्शन नहीं है। तो ये ये बच्चों को पढ़नी पड़ेगी। साथ ही adoption of three language formula जो हमने पीछे देखा कि जो एंटी हिंदी मूवमेंट को रोकने के लिए ऑफिशियल हमारा लैंग्वेज एक्ट है जो भी है, तो उन्होंने बताया कि हम क्या करेंगे, नेशनल इंटीग्रेशन प्रमोट करेंगे, पहली बात। दूसरी चीज कल्चरल प्रिजर्वेशन रहेगा, क्योंकि अगर आप वर्नाकुलर लैंग्वेज पढ़ रहे हैं दैट मींस आपका कल्चर सलामत है। तीसरी चीज, बच्चों में साइंटिफिक और लिटरेरी टेम्पर हमें बढ़ाना है। बच्चों को इन इन दोनों चीजों से, साइंटिफिक भी और लिटरेरी भी। लिटरेरी क्या होता है, जब आप इंग्लिश पढ़ते हैं, history पढ़ते हैं, सोशियोलॉजी पढ़ते हैं, सिविक्स पढ़ते हैं, पॉलिटिक्स पढ़ते हैं, तो उसे हम कहते हैं लिटरेरी। और साइंटिफिक क्या है, हमारे science, technology, engineering, maths, physics, chemistry, bio, ये सारी चीजें। आगे चले हम, आगे गए तो हमने देखा कि India को फिर से एक प्राइज मिलता है और हरगोविंद खुराना जी को नोबेल मिलता है इन बायोकेमिस्ट्री। जब हरगोविंद खुराना जी को को जब नोबेल मिला था तो इन्हों तो इन्हें अकेले नहीं मिला था, इन्होंने प्राइज को शेयर किया था विद रॉबर्ट हॉली जी और साथ में मार्शल निरेनबर्ग जी। किस चीज के ऊपर? बायोकेमिस्ट्री में इन्होंने जेनेटिक कोडिंग जेनेटिक कोडिंग और प्रोटीन सिंथेसिस का रोल उसके अंदर क्या है उसको हमने पढ़ा, जिसकी वजह से आज जो हम एडवांसेस देखते हैं, जैसे क्या क्या, जैसे हम देखते हैं क्रिस्पर कैस नाइन, जैसे हम आज देखते हैं आ, कई सारे और जो एडवांसेस हुए हैं जेनेटिक कोडिंग में, three baby formula sorry three parent baby होता है, और हम देखते हैं कैसे हम जेनेटिक कोडिंग के द्वारा आगे आने वाले बच्चों में से वो डिजीज हटा सकते हैं जो पेरेंट्स को रही होंगी या उनके और जो पुराने पूर्वजों को रही होंगी। तो ये सारा का सारा आया कहां से? जब हरगोविंद जब हरगोविंद खुराना जी की स्टडी लोगों ने आगे बढ़ी, साइंटिस्ट ने आगे बढ़ी। आगे चले हम, आगे चलने पे हमने पाया कि बैंक्स का नेशनलाइजेशन हो चुका है। इंदिरा गांधी जी ने बोला कि देश में जो चौदह उस समय के मेजर बैंक्स हैं, हम सब बैंक्स को उठा के अपने सरकार अपने पास ला रही है। क्यों ला रही है? इसके पीछे के रीजन बहुत हैं। बैंक्स उस समय एक मनी लेंडर का काम कर रहे हैं, ठीक है, लेंडर भी है, इसके अलावा बैंक क्या है, एक डिपॉजिट जगह है जहां पे जनता अपने पैसे रख रही है। अब जनता जब अपने पैसे बैंक में रख रही है, मान लो कोई प्राइवेट बैंक है, तो अगर ये बैंक डूब गया या बैंक पैसा लेके भाग गया तो क्या होगा? तो ऐसे में ये इंपॉर्टेंट है कि बैंक्स को सरकार अपने अधीन रखे। सरकार बोले कि अब हम भले ही आपको टेक ओवर कर रहे हैं, आप राष्ट्रीयकरण हो रहा है आपका, आप देश की सर्विस में आ रहे हो और और आप देश की जनता के लिए काम कर रहे हो, ना कि अपने प्रॉफिट के लिए काम कर रहे हो। ठीक है, इससे क्या हुआ, हमने क्रेडिट कंट्रोल कि बैंक कितना ज्यादा लोन दे सकता है, हम उसको निर्धारित कर, उसको उसको हम आ, सोच के चलें। साथ ही नेशनल डेवलपमेंट में सपोर्ट करना है आपको। तीसरी बात जो इंपॉर्टेंट है, रूरल एरियाज तक, ग्रामीण क्षेत्रों तक, जहां पे लोगों को भरोसा नहीं है बैंकिंग सिस्टम पे, जहां लोगों को अंदाजा नहीं है कि बैंक में पैसा रखने से फायदा होता है या नहीं होता है, वहां तक आप पहुंचो, यानी deep penetration into the rural India, वो इंपॉर्टेंट हुआ। अब जब नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद जब एलपीजी रिफॉर्म्स हो गए थे, तब तो हमने देखा और भी ज्यादा प्राइवेट बैंक आ चुके हैं, सब कुछ आ चुके हैं, आने दिया हमको, पर हमने कहा आने देंगे, पर आप रेगुलेटेड रहोगे आरबीआई के अंडर, आपको गाइडलाइन दी जाएगी कि आप कितना पैसा रख सकते हो, कितना पैसा लेंड कर सकते हो, कितना पैसा डिपॉजिट में हमने रख सकते हो। सो, काफी सारी चीजें आई, उसके बाद चेंजेस हुए। आगे चले हम, जब उन्नीस सौ सत्तर में हमारे पास ऑपरेशन फ्लड होता है, इसका नाम आप कुछ और तरीके से जानते हो, श्वेत रेवोल्यूशन कहते हैं इसे, पर एक्चुअली में टेक्निकल इसका जो ऑफिशियल नेम था वो था ऑपरेशन फ्लड। क्या है ये ऑपरेशन फ्लड? ऑपरेशन फ्लड है India को बनाना था हमें टॉप मिल्क प्रोड्यूसर, हमें अपने देश में पोषण यानी न्यूट्रिशन की चिंता थी बच्चों की, आने वाले बच्चों की और उस समय की आबादी की। That means we needed what? Milk. अब मिल्क क्या है? मिल्क एक स्टेपल डाय, एक स्टेपल फूड है for rich and poor alike. ये एक ऐसी, ये एक ऐसा खाद्य पदार्थ है दूध, जो गरीब बच्चा पी सकता है, अमीर बच्चा पी सकता है। तो अगर हमारे यहाँ मिल्क की सप्लाई प्रॉपर होगी तो ऐसा नहीं होगा कि मिल्क की कमी हो रही है। अगर मिल्क की कमी हो जाए तो गरीब बच्चा दूध पा ही नहीं पाएगा। इसके लिए जरूरी था कि एक India में एक ऐसा India का मिल्क प्रोडक्शन बूस्ट किया जाए, ज्यादा बनाया जाए, डेयरी प्रोडक्ट्स हों। उसके लिए हमने वर्गीस कुरियन जी को हमने कहा प्लीज आप इसको संभालें। ये बने क्या एनडीडीबी के चेयरपर्सन। अब चेयरपर्सन बनने के बाद इन्होंने कहा कि देश को बनाना है वर्ल्ड का लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर। फाइनली हम आज वर्ल्ड के सबसे बड़े मिल्क प्रोड्यूसर हैं। हमारे बाद कौन आते हैं? पाकिस्तान। हमारे बाद कौन आते हैं? और चाइना, ब्राजील, ये लोग। लेकिन India इस समय विश्व का ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट, ये इसका मिल्क प्रोडक्शन खुद करता है, एक्सपोर्ट भी करता है, डेयरी प्रोडक्ट सारे के सारे, चीज, पनीर, घी, सारी चीजें, मक्खन। इसके बाद हमारा शुरू होगा अगला दशक, जब अगली स्टोरी में हम बात करेंगे एपिसोड थ्री में। फिर हम आएंगे उन्नीस सौ सत्तर के दशक में, जहां पे हम और भी चीजें देखेंगे। बड़े बड़े इवेंट तो आपको पता ही होंगे, कुछ कुछ और भी इवेंट्स होंगे जो हम उसका ध्यान रखेंगे, उसकी बात करेंगे। Till then you keep studying, stay safe, good luck.